हेलो फ्रेंज, स्वागत है आप लोग का NCEIT जोन में SSE CGL के लिए आपको पता है हम लोग GS कर रहे हैं और GS में, tier 2 में, साथ में computer भी आ रहा है computer जैसे कि आपको पता है तो इसमें कैसे दिया हुआ, कैसे कैसे दिया हुआ और कैसे कैसे हम करने वाले हैं Pinnacle की किताब ही बहुत famous किताब है और कैसे इसमें discuss करेंगे देखे इसमें दिया होता है chapter wise theory दिया होता है chapter wise और उस chapter से related MCQ दिया होता है टोटल ऐसे ऐसे करकर के टोटल 75 chapter है like file name extension, domain name extension, computer abbreviation यह अलग-लग topic है फिर दिखाया है कि इस topic से इस file name extension से SSC, CHSL में किब आया है कितना RRB, NTPC, CBT1 में SSC, Delhi Police में इन सब इक्जामें जो आया है न यह almost हो जाता है 30 questions और यह सारा questions इकठा करके दिया रहता है मतलब एक topic उससे previous question में कौन-कौन आया है और उसके अलावे कुछ extra questions मालब previous year में इससे 17 questions 13 questions अपने से इनों ने डालिया टोटल इस topic से हमने 30 questions किया और प्लस theory तो हमने करी लिया theory कैसे दिया होता है इस तरह से theory दिया होता है file extension का कुछ theory दिया होता है उसके ऐसे question पूछा हुआ है switch of the following is an extension of temporary file तो इस तरह हम discuss करेंगे एक एक चीज हम एक चाप्टर discuss करेंगे कल से 1st chapter स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा और जो लोग already group में join हो गए है उनके लिए उनको उसमें मिलना सुरू हो जाएगा और जो लोग नहीं जोइन किए इस नंबर पर करके इस नंबर मैसेज करके जोइन हो सकते हो इसमें आपको GS tier 1 tier 2 दोनों के लिए मिलेंगे साथ में computer भी मिलने वाला computer awareness वाला topic तो पूरा मिलेगा बहुत ही nominal price पर इसमें आप पता कर सकते हो 499 मातर price है जिसमें GS पूरा और computer होने वाला है तो मिलते हैं और GS में हम theory तो पूरा करा ही रहे हैं उसके पिनेकल से practice भी करवा रहे है पिनेकल वाली जो हमारे book है उससे practice भी करा रहे है जो topic आप वहां से करो उसका practice कर लो साथ साथ तो यह हम करने वाले तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए thank you thank you so much